मैं अटक अटक कर बोलता था, हकलाता था। जब आप अपने माँ बाप के दुख का कारण बन जाते हो तो इससे ज़्यादा शर्म की बात नहीं हो सकती। हमें कहीं ना कहीं सिखाया गया कि बेटा गलती आपकी नहीं है। मैं अपना नाम नहीं बोल पाया, मैंने मम्मी को ब्लेम कर दिया। कल आप कुछ नहीं कर पाएंगे तो पेरेंट्स को ब्लेम कर देना आसान है। For a moment close your eyes and imagine your future self. एक साल, दो साल, तीन साल, पांच साल, दस साल, just imagine your future self कि खुद को कैसे देख पाते हैं, खुद को कैसे इमेजिन करते हैं। आपने सुना होगा कि पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा, पर मेरे पापा को नहीं पता था कि उनका बेटा तो अपना नाम भी नहीं बोल पाएगा। बचपन में हम सभी का कुछ ना कुछ नाम होता है। अगर छोटे हो तो छोटू, अगर मोटे हो तो मोटू, अगर चश्मा है तो चश्मिश, अगर सांवले हो तो कालू। ऐसे ही मेरा भी एक नाम था, एक नाम जो मेरी पहचान बन गया। मैं अटक अटक कर बोलता था, हकलाता था तो हकलू कहलाता था। स्कूल जाना मेरे लिए एक डरावने सपने जैसा था। मुझे पता था कि अगर मैं स्कूल जाऊंगा तो लोग मेरा मजाक बनाएंगे, मुझ पर हंसेंगे। मेरे स्कूल के फ्रेंड्स, मेरे क्लासमेट्स, यहां तक कि क्लास के अंदर जब टीचर कोई सवाल पूछेगी, मुझे जवाब आते हुए भी मैं कुछ बोल नहीं पाऊंगा, बस अटक जाऊंगा। डर और नर्वसनेस से हाथ पैर कांपते थे, चेहरा लाल, कान गर्म और सांसें तेज होती थी, गला सूखता था। रोज रोज की बेइज्जती से खुद पर शर्म आने लगी थी, खुद से नफरत सी हो गई थी। मुझे याद है उस दिन स्कूल में पेरेंट टीचर मीटिंग था और मेरा मन नहीं था कि मैं मम्मी को अपने साथ स्कूल लेके जाऊं। मम्मी बारहवीं पास करने के बाद अपना कॉलेज पूरा नहीं कर पाई थी और अंग्रेज़ी में ज़्यादा बात नहीं कर पाती थी, तो मुझे शर्म आती थी कि अगर मम्मी मेरे साथ स्कूल जाएंगी तो मेरा मजाक और बनेगा, मेरे टीचर्स क्या सोचेंगे, मेरे फ्रेंड्स क्या कहेंगे जब मम्मी इंग्लिश में बात नहीं कर पाएगी। उस दिन मैंने स्कूल से आने के बाद मम्मी से गुस्से में कहा कि आप मेरे साथ अब से स्कूल नहीं जाओगे, मुझे शर्म आती है आपके साथ जाने में। ठीक है बेटा, जैसे तुम्हें सही लगे। इतना कह के मम्मी अपने कमरे में चली गई। उस रात मैंने मम्मी को पापा से बात करते हुए सुना कि दिवस को मेरा उसके साथ जाना पसंद नहीं है, उसको शर्म आती है कि अगर मैं उसके साथ स्कूल जाऊं। और इतना कहते ही मम्मी रो पड़ी। जब आप अपने माँ-बाप के दुख का कारण बन जाते हो तो इससे ज़्यादा शर्म की बात नहीं हो सकती।
उस रात मैं सो नहीं पाया। मुझे एहसास हुआ कि मैं अपनी कमियों को छुपाने के लिए अपनों में ही कमियां निकालने लगा। मुझे एहसास हुआ कि ज़िंदगी की जिम्मेदारी मेरी है, सिर्फ मेरी है। अगर मैं नहीं बदलूंगा तो कुछ नहीं बदलेगा। मेरे पास दो ऑप्शंस थे, एक कि या तो अपना नाम कमाओ या दूसरा कि अपना नाम भी ना बोल पाओ। अगले दिन मैं मम्मी के पास गया, उनसे माफ़ी मांगी। हाँ, मम्मी तो मम्मी होती है, माफ़ कर दिया। उन्होंने मेरी बात को पूरा सुना, समझा और कुछ ही दिन में मुझे एक स्पीच थेरेपिस्ट के पास ले गए। मेरी स्पीच थेरेपी शुरू हुई और मैंने दिन रात मेहनत करना शुरू कर दिया। अब स्पीच थेरेपी के अनुसार मुझे रोज़ाना अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करना था। अब उस ज़माने में मोबाइल फ़ोन्स तो होते नहीं थे, तो मैं पड़ोस के घर से एक फिलिप्स का टेप रिकॉर्डर काले रंग का लेके आया, उसमें कैसेट डाली और अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड किया और उस रिकॉर्डिंग को जो मेरे स्पीच थेरेपी वाले सर थे उनको सुनाया करता था। वो उस रिकॉर्डिंग को सुनकर मुझे फीडबैक देते थे कि कैसे फ्लुएंसी, कैसे क्लैरिटी, कैसे Confidence बिल्ड कर सके। And that helped me a lot. मैंने हौसला गेन किया, मैंने प्रैक्टिस करना शुरू किया। एंड जिस माँ के साथ जाने में शर्म आती थी, उस माँ ने साथ बैठकर प्रैक्टिस कराई। मैं अटका फिर बोला, अटका फिर बोला, लेकिन बेटर होता गया। मुझे याद है स्कूल का आखिरी दिन, हमारी फेयरवेल थी और मैंने ज़िंदगी में पहली बार स्टेज पर जाके सबके सामने गाना गाया। मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी बिकॉज पूरी स्कूल लाइफ में जब भी कोई चांस मिली, चाहे वो एंकरिंग की थी, चाहे डिबेटिंग की थी या किसी भी में पार्टिसिपेट करने के लिए एक्टिविटी थी, I always used to just step back कि नहीं, मुझसे नहीं हो पाएगा, मुझसे नहीं हो पाएगा, मेरी वक़्त ही क्या है। एंड कभी हौसला ही नहीं मिला कि आगे आके बोल सकूं। तो मेरे लिए उस दिन वो बहुत बड़ा स्टेज था और मैंने दिल से गाना गाया। Everyone was like amazed. My teachers were like amazed. My English teacher was like, I see a new Divas today. Proud of you. उस दिन मैं एक अलग Divas बनकर निकला था। अभी भी बहुत काम करना बाकी था, पर यह Divas कल वाले Divas से बहुत बेहतर था और ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार हम जिंदगी में उन छोटी-छोटी इंप्रूवमेंट्स को वैल्यू नहीं करते, उन छोटी-छोटी विन्स को वैल्यू नहीं करते। Count your small small wins and that will make you big one day. School से कॉलेज गया तो यहाँ तो अलग ही नज़ारा था। यहाँ पूरे देश से बच्चे आए हुए थे। कोई अच्छा सिंगर है तो कोई अच्छा डांसर है, कोई अच्छा स्पीकर है तो किसी की पर्सनालिटी इतनी अच्छी है। खुद से फिर ये सवाल पूछा कि वेयर डू आई स्टैंड? इस भीड़ में मेरी क्या पहचान है? I had this question to myself.
लेकिन डिसाइड तो कर लिया था कि कुछ करना है। सो मैंने तरीके ढूँढने शुरू कर दिए कि मैं किस तरीके से प्रैक्टिस कर सकता हूँ। जहाँ पे कॉलेज लाइफ में लेट पहुंचना एक शान की बात होती है क्लासरूम में। I used to reach early in the in the college because उस टाइम पे कॉलेज खाली होता है, क्लासरूम खाली होता है। तो खाली क्लासरूम के अंदर दरवाज़ा बंद करके आई यूज टू प्रैक्टिस। कॉलेज का क्लासरूम स्कूल के क्लासरूम से बहुत बड़ा होता है और वहां पे खड़े होके बोलना मेरे लिए एक स्टेज पर बोलने जैसा था। ऐसा कई बार हुआ कि मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं और पीछे से क्लासरूम के अंदर कुछ दोस्त आ गए and then they again laughed at me कि पागल हो गया है, खुद से बात कर रहा है, सब ठीक है तेरे साथ। आई फेल्ट एम्बैरेस्ड, लेकिन जो जंग मैं खुद से लड़ रहा था वो सिर्फ मुझे पता थी, किसी और को नहीं। And not just practicing in the classroom, in my entire college life I did everything to get my confidence back, be it participating in the clubs, be doing anchoring, यहां तक कि स्टेज पे जाके as a drummer rock shows करना, that gave me confidence to face the audience. College खत्म हुआ और इसी जिद के साथ मैं आगे बढ़ता रहा। इसी जिद का नतीजा है कि 22 साल की उम्र में मैं टोस्ट मास्टर्स इंटरनेशनल का स्पीच कॉन्टेस्ट जीत पाया, आईआईएम का इंटरव्यू क्रैक किया, आईआईटी में स्पीच दी, फॉर्चून 500 कंपनीज के टॉप लीडर्स को ट्रेन किया। मेरे लिए यहां पे खड़े होके आपसे बात करना एक सपने जैसा था, आज हकीकत बन गया। अगर आप भी अपने सपनों को हकीकत बनाना चाहते हैं देन पहले work on your self image. आप जो खुद के बारे में सोचते हैं वो डिसाइड करता है कि फिर आप आगे क्या करते हैं। For a moment, like, close your eyes and imagine your future self. एक साल, दो साल, तीन साल, पांच साल, दस साल, just imagine your future self कि खुद को कैसे देख पाते हैं, खुद को कैसे इमेजिन करते हैं, क्या हासिल किया है, क्या बन गए। Just imagine, close your eyes, see your future self. Once you do that, on a piece of paper, write it down कि आपने क्या देखा। अगर आप इसको लाइव देख रहे हैं इस वीडियो को, then pause it and let me know in the comment section. Self image तो डिफाइन हो गई, अब क्या करें? अच्छा बताओ, आपको अपना बचपन याद है? आप जब इतने से थे, आप जब इतने से थे, याद है? आप जब घुटनों के बल चलते थे, है आप? अब सपोज घुटनों के बल चलते चलते अगर मैं गिर जाऊं तो क्या होगा? मैं रोऊंगा कि मेरे चोट लग गई। नाउ इमेजिन इस पूरी ऑडियंस में मेरी मम्मी बैठी हुई है, तो क्या करेंगी? मुझे देखेंगी और भागी भागी आएंगी, यस और नो? अब जब पास आएंगी तो क्या करेंगी वो? मुझे गले लगाएंगी, कहेंगी ओले ओले ओले, चोट लग गई, चोट लग गई, बहादुर बेटा, बहादुर बेटा। यस और नो? ऐसा होगा?
लेकिन मैं तब भी चुप नहीं हो रहा हूं। क्या करेंगी मम्मी और? मुझे टॉफी देंगी, मुझे चिज्जी देंगी, यस और नो? और क्या करेंगी मम्मी? करेंगी हप, चींटी मर गई, शाबाश, एंड हम चुप हो जाते हैं। एक बात बताओ, इसे क्यों मारा? चींटी को क्यों मारा? दिस माइट साउंड लाइक कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, बट क्यों मारा? बदला कि इसने मुझे मारा, मैंने इसको मारा, हिसाब बराबर। Is it so? हमें कहीं ना कहीं सिखाया गया कि बेटा गलती आपकी नहीं है, गलती तो इस फर्श की है कि इतना हार्ड है, तो हम उठ जाओ, शाबाश, grow up. And we grow up with this mindset कि पापा मैंने बहुत पढ़ाई करी थी, टीचर ही बेकार है, पेपर ही आउट ऑफ कोर्स था पापा, कल कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलेगा तो ब्लेम कर देंगे, कल नौकरी नहीं मिलेगी तो देश को ब्लेम कर देंगे, कल साथ का साथी आगे निकल जाएगा उसे लकी बोल देंगे, खुद जहां है अगर वहीं रह गए तो अनलकी बोल देंगे। आसान है ना? मैं अपना नाम नहीं बोल पाया, मैंने मम्मी को ब्लेम कर दिया, कल आप कुछ नहीं कर पाएंगे तो पेरेंट्स को ब्लेम कर देना, आसान है। कहीं ना कहीं हमें पता होता है कि कमी तो हमारी तरफ से भी थी। Remember one thing, nothing changes if nothing changes. If I can make my biggest weakness as my biggest strength, even you can do the same. आप जब सेल्फ इंप्रूवमेंट के पाथ पर चलोगे ना, तो आपको कुछ आवाजें सुनाई देंगी। जब आप इंटरव्यू देने जाओगे तो आपको ये आवाज सुनाई देगी, जब आप प्रेजेंटेशन देने जाओगे तो आपको ये आवाज सुनाई देगी, जब आप कोई भी ऐसा काम करो जो आपने पहले कभी नहीं किया है, आपको ये आवाज सुनाई देगी। एक आवाज जो कहेगी मुझसे नहीं हो पाएगा, what if I fail, I am not good enough. इन सभी आवाजों को आपको सुनकर भी नहीं सुनना है। दिल से लगा लेना, पर दिल में मत बैठा लेना। दिल से लगाओगे तो हर दिन खुद से बेहतर होने में लगाओगे, अगर दिल में बैठाओगे तो जहां है वहीं रह जाओगे। You know it hurts when you have worked really hard, but someone else gets that opportunity. You know it hurts when you have so much to share with this world, but कहीं ना कहीं आप बोल नहीं पाते, आप बस कांपते रह जाते हैं स्टेज पे। You know it hurts, right? Okay, tell me, do you want to see your future self? Yes or yes?
Yes.
Do you want to make your parents proud? Yes or yes?
Yes.
Do you want to make yourself proud? Yes or yes?
Yes.
Yes.
इस आवाज़ को अपने दिल में बैठा लेना कि yes, you want to make yourself proud. मैंने कुछ आवाज़ों को दिल से लगाया, खुद पर काम किया और अपनी आवाज़ आपके सामने ला पाया। और मुझे यकीन है कि अगर आप भी इस ज़िद के साथ, खुद को इम्प्रूव करने की ज़िद के साथ डेली खुद पे वर्क करते रहोगे तो एक दिन आपके पापा भी फक्र से बोल सकेंगे कि पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा बेटा हमारा, ऐसा काम करेगा। Wish you all the best, stay awesome, stay productive.
ये कहानी तो हमने सुन ली और अब हमने ये भी डिसाइड कर लिया कि हम एक कदम लेंगे अपनी पर्सनल ग्रोथ की तरफ जोश स्किल्स के साथ। पर जोश स्किल्स ऐप एक्चुअली चलती कैसे है, इसके अंदर क्या है, चलो एक मिनट में जल्दी से ये देखते हैं। सबसे पहले नीचे दी गई पिन्ड कमेंट की लिंक पर क्लिक करें और इससे जोश स्किल्स ऐप डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद हम इस लैंडिंग पेज पर लैंड होंगे। यहाँ पर अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन भरें। इसके बाद आप जोश स्किल्स ऐप के इंग्लिश के साथ साथ सारे कोर्सेज एक साथ देख सकते हैं, from personality development, personal finance to business, सारे कोर्सेज। पर चलिए पहले इंग्लिश कोर्स एक्सप्लोर करते हैं। इंग्लिश कोर्स के अंदर हमें basic grammar, vocabulary, reading, writing, ये सब की थ्योरी तो मिलती ही है। ये प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स होते हैं तो आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से इन्हें कभी भी देख सकते हैं। इसके बाद आता है मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स का favourite feature, which is practice with partner feature. यहाँ पर हम एक्चुअली अपने ही जैसे जो स्टूडेंट्स के साथ इंग्लिश बोलने की प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि सामने वाला भी आप ही की तरह एक इंग्लिश लर्नर है, तो कोई आपका मजाक नहीं उड़ाएगा। और वो माहौल जो हमें अपने गांव, शहर, स्कूल, कॉलेज में नहीं मिल पाया, वो इस फीचर के थ्रू हमें मिल रहा है। इसी तरह हर दिन 15 मिनट प्रैक्टिस करके वो स्टूडेंट्स जो बिल्कुल ज़ीरो इंग्लिश जानते थे, हिंदी मीडियम, मराठी मीडियम से पढ़े हुए थे, आज 15 मिनट आराम से किसी से भी कॉन्फिडेंटली इंग्लिश में बात कर पाते हैं। ये सब डेली प्रैक्टिस की वजह से। तो चलिए अभी अपनी पर्सनल ग्रोथ की तरफ पहला स्टेप लेते हैं जोश स्किल्स ऐप डाउनलोड करके। नीचे दी हुई लिंक पर क्लिक करें, ऐप डाउनलोड करें और आज ही से सीखना शुरू करें।
josh Talks अब Spotify एक्सक्लूसिव पॉडकास्ट है, जिसके साथ josh Talks की सभी कहानियां ऑडियो फॉर्मेट में अपलोड होंगी केवल Spotify पर। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप josh Talks पॉडकास्ट को फॉलो कर सकते हैं और सुन सकते हैं ऐसी कई प्रेरणादायक कहानियां सिर्फ Spotify पर।